राधे राधे एवरीवन, आप सभी को होली की बहुत बहुत बधाइयाँ। होली का पूजन करने के लिए सबसे पहले हमें इस तरह की बिड़कले की माला लेनी होती है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि घर पर होली की स्थापना कैसे करते हैं, पूजन कैसे करते हैं, होली का दहन कैसे करते हैं। देखिए, बहुत से लोगों के यहाँ पर रिवाज होता है कि बड़ी होली का पूजन करने के बाद घर पर आकर छोटी होली का पूजन किया जाता है। और अगर आपको बड़ी होली नहीं मिल रही है, आपके पास होली नहीं बनी हुई है, तो भी आप घर पर इस तरह से होली का पूजन कर सकते हैं। तो देखिए, होली की स्थापना करने के लिए आप कोई भी तसला या कोई भी पात्र ले लें, उसमें अच्छे से मिट्टी भर लें और मिट्टी के बीच में इस तरह से आप एक गड्ढा कर लें। अब देखिए, इस गड्ढे में हमें क्या-क्या डालना है। इसमें हमें एक हल्दी डाल लेनी है, एक सुपारी डाल लेनी है, लौंग डालनी है और इलायची डालनी है। तो ये इलायची मैंने ले ली है, लौंग ले ली है और साथ में ही हम यहाँ पर अक्षत ले लेंगे। तो देखिए, अक्षत मैंने ले लिए हैं। इसके बाद हम इसमें एक ये लकड़ी गाड़ देंगे, थोड़ी मोटी लकड़ी लेंगे। इसको हम प्रहलाद के रूप में यहाँ पर गाड़ देते हैं, जैसे डांडा रोपना या डांडा गाड़ना जिसको बोलते हैं, इस तरह से हम इसे रोप देते हैं। अब इसके चारों तरफ हम क्या करेंगे, आप रंगोली भी जरूर बना लें। और देखिए, इसके चारों तरफ हम अब उपले लगा देंगे और साथ में ही लकड़ियां लगा देंगे। उपले और लकड़ियां लगाकर आप होली की स्थापना कर लें। तो देखिए, यहाँ पर मैंने उपले लगा दिए हैं। उसके साथ ही आप लकड़ियां लगा लें, कोई भी लकड़ी आप ले सकते हैं, आम की लकड़ी ले सकते हैं, बबूल की लकड़ी ले सकते हैं, जैसी भी लकड़ी आपको मिल जाए आप वो लकड़ियां लगाकर होली बना सकते हैं। होली के दिन सुबह आप किसी भी समय ये पूजा कर सकते हैं। सूर्यास्त से पहले पहले हमें ये पूजा करनी होती है, दिन में ही ये पूजा करनी है। तो आप अपना पीलिया ओढ़ लें और आप थाली में पूजा की सारी सामग्री ले लें। उसके बाद इस तरह की ढाल की माला ली जाती है, ढाल बिड़कले की माला। सबसे पहले तो आप होली पर ढाल बिड़कले की माला चढ़ा दें और उसके बाद हम पूजन शुरू करते हैं। ढाल बिड़कले की माला के साथ साथ हम नारियल भी बनाते हैं। तो देखिए, नारियल बजने वाला होता है और ये कैसे बनाया जाता है इसका वीडियो चैनल पर आ चुका है, आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए, सबसे पहले हम जहां पर भी आप होली पूज रहे हैं, चाहे आपने घर पर होली की स्थापना की है तो वहां पर भी पूजन ऐसे ही करना है, या आपके आसपास कहीं बड़ी होली बनाई जाती है और आप वहां पर पूजन करके आते हैं तो भी आपको पूजन इसी तरह से करना होता है। तो देखिए, पहले हम आटे से स्वास्तिक बना लेंगे। उसके बाद जो नारियल हमने लिया है वो नारियल हम इस स्वास्तिक पर रख देंगे। तो हमें ये नारियल और जो हमने बिड़कले की माला ली है इसका पूजन करना होता है होली के पास रख के। आप होली पर ये बिड़कले की माला टांक दे थोड़ा सा या उसके पास रख ले।
उसके बाद देखिए सबसे पहले तो हम हल्दी से तिलक लगाते हैं। उसके बाद देखिए हम आटा समर्पित करेंगे तो यहाँ पर देखिए हम आटा ले लेंगे और हम आटा चढ़ा देंगे। उसके बाद देखिए हम गुड़ चढ़ा देंगे तो भोग में आप गुड़ या पतासे कोई भी चीज चढ़ा सकते हैं। हमारे यहाँ पर जौ की बालियां चढ़ाई जाती हैं, जौ या गेहूं की बाली भी आप ले सकते हैं। किसी किसी के यहाँ पर गेहूं की बाली ली जाती है, किसी के यहाँ पर जौ की बाली ली जाती है। तो कम से कम पांच बाली हमें जरूर चढ़ानी होती है। आप पांच भी ले सकते हैं, सात भी ले सकते हैं। तो यहाँ में हम सिक्के चढ़ाते हैं, तो यहाँ पर आप कुछ दक्षिणा जरूर चढ़ा दें। का कच्चा सूत आता है तो कच्चे सूत का इस्तेमाल किया जाता है इसमें फेरी लगाने के लिए भी। तो देखिए अगर होली बहुत बड़ी है तो फिर आप होली की किसी भी टहनी, कोई भी लकड़ी जो है जहां पर आप पूजन कर रहे हैं उस पर आप इसको लपेट दें। इस तरह से मतलब फेरी मानी जाती है पांच या सात बार। और आप चाहें तो आप कच्चे सूत से प्रॉपर पूरी होली की परिक्रमा भी कर सकते हैं। परिक्रमा करने का ही रिवाज होता है, लेकिन अगर होली बहुत ज्यादा बड़ी है तो आप टहनी पर भी इस तरह से लपेट सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं पांच बार परिक्रमा करूंगी। और देखिए जो ये कच्चा सूत है इसके धागे को तोड़ा नहीं जाता है। आप वहीं पर इसको या तो आप इतना धागा लेकर जाएं जितना कि वहीं पर आपकी परिक्रमा पूरी हो जाए, जिससे, क्योंकि इसको तोड़ा नहीं जाता है, इसको वहीं पर टांक दिया जाता है। अगर किसी किसी के यहाँ पर रिवाज होता है कि अगर तोड़ना आप इसे चाहते हैं तो किसी कंवारी कन्या के हाथ से इसको तुड़वा भी सकते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग वहीं पर टांक के आ जाते हैं जितना भी सूत बच जाता है। जल का लोटा जो हम लाए हैं उससे हम जल के छींटे लगाते हैं। तो इस तरह से हम जल के छींटे लगा देंगे होली पर और उसके बाद हम एक जल की फेरी लगाते हैं। तो देखिए जल से इस तरह से धार बनाते हुए, जल सींचते हुए हम पूरी होली की फेरी लगाते हैं। कि थोड़ा सा जल हम लोटे में बचा लेते हैं ताकि जब हम घर पर आते हैं, अगर आपने घर पर ही पूजन किया है तो फिर आप इस जल के छींटे लगा दीजिए पूरे घर में, और अगर आप बाहर पूजन करके आ रहे हैं तो फिर घर में आते समय दोनों कोलों पर, यानी दरवाजा जो मेन होता है उसके दोनों साइड स्वास्तिक का चिन्ह बनाते हैं और उसके बाद जल के छींटे लगा देते हैं। इसी तो देखिए इस तरह से सुबह का पूजन कर लिया जाता है। इसके बाद रात को पूजन किया जाता है। तो रात को होलिका दहन होता है और रात को होलिका दहन पुरुष करते हैं, यानी कि महिलाएं होलिका दहन नहीं करती हैं। तो शाम का समय हो गया है। शाम के समय हम सबसे पहले तो दिया जला लेते हैं। दिया जलाकर पूजन किया जाता है शाम के समय होली का। सुबह हमारे यहाँ पर ठंडी होली पूजी जाती है, सुबह दिया नहीं दिखाया जाता है। शाम को सूर्यास्त के बाद होलिका का दहन किया जाता है। यहाँ पर हम होली को हल्दी रोली समर्पित कर देंगे। तो रोली समर्पित कर दी, अब हल्दी समर्पित कर दी है मैंने। उसके बाद हम भोग समर्पित करेंगे। तो देखिए आप गुड़ का भोग समर्पित कर सकते हैं या आप पताशे का भोग समर्पित कर सकते हैं।
के साथ ही जो भी पकवान आपने बनाए हैं वो भी आप समर्पित करें। अब देखिए होली का दहन करना होता है। तो रात के समय पुरुष होली का दहन करते हैं। मेरा बेटा आपको होलिका दहन करके दिखाएगा। होलिका दहन के लिए हमने यहाँ पर कपूर डाल लिया है। अब हम अग्नि प्रज्वलित कर देंगे और यहाँ पर होलिका का दहन करेंगे। जब अग्नि अच्छे से प्रज्वलित हो जाएगी तब जो होली के बीच में हमने प्रहलाद स्थापित किए हैं, प्रहलाद को हम निकाल लेंगे, उन्हें बिल्कुल भी जलने नहीं दिया जाता है, निकाल लिया जाता है।
इसको ऐसे उखाड़ के हम एक तरफ रख देंगे तो पूर्व दिशा की तरफ ले जाते हुए हमें इसे रख देना होता है। उसके बाद देखिए हमारे यहाँ पर गेहूं या जौ की बालियां ऐसे भूनी जाती हैं होली की अग्नि में। बड़ी होली जब जलाते हैं ना तब भी घर में से कोई ना कोई जैसे जेंट्स लोग जाते हैं और इस तरह से बाली भून कर लेके आते हैं और वो लोग वहां पर परिक्रमा करते हैं। तो बाली का एक एक दाना होली में गिराते हुए पांच या सात परिक्रमा इस तरह से कर लेते हैं। मेरा बेटा यहाँ पर परिक्रमा कर रहा है।
इस तरह से होलिका दहन किया जाता है और औरतें होलिका दहन नहीं करती हैं लेकिन परिक्रमा करती हैं। बहुत सी औरतें होली की जल को देख के दूर से ही जल समर्पित कर देती हैं और बहुत सी औरतें जल से होली की परिक्रमा करती हैं ताकि होली ठंडी रहे, घर में सबका स्वास्थ्य अच्छा रहे और घर में सुख समृद्धि रहे। तो इस तरह से होली का दहन पूर्ण हो जाता है। अब देखिए कुछ लोगों के यहाँ पर होली से अगले दिन दुल्हंडी को डोरा लिया जाता है। तो अगर आपके यहाँ पर डोरा लिया जाता है तो डोरे के लिए जो कच्चा सूत और हल्दी होती है उसे होली की झल दिखा देते हैं। दूर से भी आप ये झल दिखा सकते हैं और अगले दिन फिर डोरा लेते हैं। अगर आपके यहाँ पर डोरा नहीं लेते हैं तो आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। तो इस तरह से बहुत आसानी से घर पर भी होली का पूजन और होली का दहन किया जा सकता है। फ्रेंड्स, आपको होली का पूजन का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। हम महिलाएं घर में तीज त्यौहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये होली आप सभी के लिए मंगलमय हो, इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।